रतिया में मोटरसाइकिलों की रैली, साथ ही पंद्रह तारीख की जींद में होने वाली युवा हुंकार रैली जिसको भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह संबोधित करेंगे। इस रैली का न्योता देने रतिया पहुंची हरियाणा अनुसूचित जाति वित्त एवं विकास निगम की चेयरपर्सन सुनीता दुग्गल। पत्रकारों को जानकारी देते हुए चेयरपर्सन सुनीता दुग्गल ने बताया कि यह बाइक रैली पंद्रह फरवरी की जींद में होने वाली युवा हुंकार रैली को सफल बनाने को लेकर डबवाली से शुरू की थी, जो सिरसा होते हुए नाथूसरी से भट्ट पहुंची और यह बाइक रैली फतेहाबाद से रतिया होते हुए टोहाना से जाकर नरवाना इस रैली का समापन होगा। इस बीच हजारों युवा लगातार इस बाइक रैली से जुड़ रहे हैं। लाखों की तादाद में लोगों द्वारा बाइक रजिस्ट्रेशन करवाया जा रहा है और उन्होंने इस रैली को सफल बनाने को लेकर रतिया में कार्यकर्ताओं की ड्यूटियां भी लगाई हैं।
बहुत जबरदस्त उत्साह है, बहुत जबरदस्त जोश है महिलाओं में और युवाओं में, कमाल का जोश।
रैली का उद्देश्य क्या है? मैं जो
ये यात्रा जो है इसका उद्देश्य उस रैली को सफल बनाना है, यु, युवा हुंकार रैली जो हमारे अमित शाह जी आ रहे हैं, इस संगठन की जो हमारी रैली, इस संगठन को मजबूती के साथ वहां पर पेश करना, ये हमारा उद्देश्य है।
इंडियन नेशनल स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष दिग्विजय चौटाला रतिया के केटी कॉलेज में छात्र संघ चुनाव बहाली को लेकर छात्रों को संबोधित करने पहुंचे। वह रतिया में राष्ट्रीय अध्यक्ष दिग्विजय चौटाला के पहुंचने पर इंडियन नेशनल स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन के पार्टी कार्यकर्ताओं द्वारा जोरदार स्वागत किया गया। दिग्विजय सिंह चौटाला ने प्रेस वार्ता के दौरान जानकारी देते हुए बताया कि आज हम रतिया के केटी कॉलेज में छात्रों की समस्याओं को जानने व छात्र संघ चुनाव को बहाल करने को लेकर आए हैं तथा सरकार से भी मांग करते हैं कि सोलह तारीख से पहले छात्र संघ चुनाव बहाल करेंगे, नहीं तो सोलह तारीख के बाद हम गुरु जम्बेश्वर यूनिवर्सिटी में मेरे साथ सैकड़ों कार्यकर्ता भूख हड़ताल पर बैठेंगे। केटी कॉलेज के प्रशासन द्वारा छुट्टी करने के सवाल पर दिग्विजय चौटाला ने कहा कि ये ओछी मानसिकता है, इन चीज़ों से हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मेरे साथ सैकड़ों की तादाद में अभी युवा मौजूद हैं।
का मेन उद्देश्य कैसे?
हम कॉलेज यात्रा को लेकर के आज रतिया के कॉलेज में आए हैं और हमारा लक्ष्य यही है कि स्टूडेंट डेमोक्रेसी की बहाली करवाई जाए, छात्र संघ चुनाव बहाल करवाया जाए, स्टूडेंट्स की छोटी से लेकर बड़ी जो समस्या है उनका निदान हो सके और बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर का जो सपना था राइट टू स्पीच का, वो साकार हो सके। उसको लेकर के उस कारणवश हम यहाँ पे आए हैं। मुझे उम्मीद है कि सरकार सोलह से पहले इस बात पे इस बात को मानेगी, उस पर अमली जामा पहनाएगी और छात्र संघ चुनाव की बहाली करेगी। अन्यथा सोलह के बाद गुरु जम्भेश्वर यूनिवर्सिटी में अनिश्चितकाल भूख हड़ताल पे मैं और मेरे कुछ साथी और हज़ारों इंडियन नेशनल स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन के समर्थक वहाँ बैठने जा रहे हैं।